नमास्कार दोस्तों सोगात है आपके इपने चैनल फैंटसीव इन प्रिडिक्शन में तो दोस्तों कवर करने वाले मलेशिया टी टून टी आई ट्रैनेशन स्रीज का थर्ड मैच है जो को दोस्तों बखला जाएगा हॉंग को पिंजी टीम्स के भी डिप लांस करेंगे इस ब मिलती रहे दोस्तों नमारा फाइनल अपडेट आपको मिलेगा जो मरी फाइनल टीम मिलेगी आपको हमारे टेलेग्राम चैनल पी मिलेगी आपने जल्दी जाके हमारे टेलेग्राम चैनल को जोइन कर लेना इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंड में आपको ट तरन टब टेलेग्रम चानल जोईन कर लिजे दोस्तव कभी की बारत लिंग आप डिरक्ली टेलेग्रम पर सेर्च करके चैनल जोईन कर सकते हैं टेलेग्रम पर जाके सेर्च करें ऐट-ARzylfwp आपको Enfinνसिपन प्रेडिक्सकैटिन चैनल दिखेगा 3500 के सब्सक्राइबर होंगे वहीं हमारा एकमात रियल चैनल है उसी चैनल को अपने जॉइन करना और रुजय नेम आट धरेट रियल एफड़ू भी देखके अपने चैनल जॉइन करना है बात कर लेते हैं दोस्तों मैच की तो मैच वांडिंग उस तुभे ग्राउंट पर जायतर खेले जाते हैं और यहां पर दोस्तों अक्सर मतलब 1500 के आसपासी स्कूरिंग होती है तब 140-160 के बीच में स्कूरिंग देख सकते हैं पहले दोस्तों बात कर लेते हैं होंगकोंग टीम्स की तो पहला मैच अपना हार रहे हैं मलीशे को हां थे काफी गुरे तरीके से लोग पहला मैच चाहरे थे इस टीम की तरफ शाप कोपलिंग करते हैं निजाकत खान उनकी साथ उपन करना हैंगे नसरुल्ला राना अला कि दूस्तों नसरुल्ला राना एक प्रॉपर ओपना नहीं है लास्ट मैच में टीम ने तुर था एक्सपरिमेंट किया था इनको बतार ओपनर बेज जाता है इनको सिर्फ दोर रन मनाये दोर के बॉलिंग कराई थी जाप इनको विकेट नहीं मिला था ओर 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 राकड़े देखेंगे 14 मैच 21 रन 11 विकेट इस तरी से पहले का इनका रोकॉर्ड है कुछ खास प्रदर्शन नहीं था निज लास्ट गेम उनने बॉलिंग से अच्छा किया तो इस मैच में भी आपको अच्छे कैसे बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं और साथ में बैटिंग से आपको बैटिंग करते हुए नजर आएंगे पार्ट टाइम बॉलिंग ये भी करते हैं लास्ट गेम में पांच रण किये लेकि इनको बॉलिंग नहीं दी गई थी डुमेस्टिक में रेसिम में जो मैचेस के लिए वाप इनका प्रतसन अच्छा रहा था लेकिन बॉलिंग नहीं मिले क्योंकि लास्ट मैच में में नीचे आगे थोड़ा बॉलिंग का बैक अप देते हैं लास्ट गेम में पंदरा राण की दे चारवर के बॉलिंग कराई थी एक बिगट निकाला था आयसान खान इस टीम के सबसे बहत्री इन बॉलर है और ब्रेक बॉलिंग करते हैं इविन पावर प्लेम बॉलिंग करते और देस वर्चों भी डालते हैं इस पिनर होने के बाउजित इतना इनका कंट्रोल है बॉलिंग में लास्ट गेम में चारवर डाल के दो बिके निकाले जील में सी बीसी जरूर करेगा अके लिए दम में गेम मदलनी की शमता रखते हैं ओर ओर ओल देखेंगे दोसो चारव अब इनके में में बॉलर्स की बात कर लेते हैं जिसमें दोस्तों यहां पर आपको दिख रहे होंगे नीचे गजनफर यह चारवर डाल के जाएंगे एसान खान लगबग कंफर्म चारवर करेंगे तो दो बॉलर्स हो गए तीसरे हो गए इनकी एनस खान तो यह तीन बॉलर्स कर लगबग आपको बार बढ़ देखने को मिलेगा बागी की दोस्तों ज जरूर दीनों डाले लेंगे लास्ट के में अच्छा किया तो बॉलिंग मिलना चाहिए अब बात करते हैं दोस्तों इनकी बेंच में कुछ प्लेयर्स हैं जो कि सायद ना खिलने दिन में से कोई खिला तो मैं इनके स्ट्रेश टेलेगराम पे आपको दे दूगा अब बात क टॉनी उरा ने जबज़ा श्रिक्ष टू हमारे थे यहां भी जो सारे प्लेर के स्ट्रेश थे मैं आपको बता दूँ फिर एक बार टी रूंटी आई के स्ट्रेश ने लास्ट गेम के स्ट्रेश नीचे में संट कर दिये गए हैं लेकिन आपको फाइनल अपडेट मिलेगा तो 37 कर टी रूंटी के अंदर हो रहे थे तो आपने अपनी टीम में उनको जरूर लेके जाना है अच्छे प्लेयर हैं अच्छे प्लेयर हैं असद वाला जो कि लेटेंड बैसमन आउब्रेक बालिंग करेंगे लेकिन ये भी पार्ट टाइम डालते हैं जैसामनोल टीम में बालिंग कितना करेंगी ये थोड़ा रिस्की रहेगा मामला लेकिन आप बैटिंग से आप कोपेंग करते हो जरूर नजर आएंगे किपलिन डॉरी का इस टीम के जो कीपर हो नंबर तीन खेलते हैं लास्ट गेम में जीरो पे नाट आट आउट ही रहे थे एगी फिट गिर पहले बैटिंग करेंगे सेकंड बैटिंग में आप छोड़ने कर रिस्क ले सकते हैं क्यों कितना बैटिंग मिलेगा क्यों बालिंग इनका भी चारवर गुरा कंपाव नहीं रहता कभी दो और डलते हैं कभी एक और कभी तीन वर ऐसा इन कर रहता है लेकिन बैटिंग पहल पर इनने डालते इसलिए यह थोड़ा सा रिस्की रहेंगे अली नाओ की बात किया है लास्ट गेमें चार वर डाल के तीन भीकेट निकारी यह अच्छे पिकराइ सकते हैं लेकिन और अलाकर इनकी भी उतनी सही नहीं थे लास्ट गेम उन्हें बॉलिंग अच्छी की तो चार 12 गेम में 14 विकेट थे तो यह फिलेंगे लेवन देखने को मिला थे फिलेट को मिल सकता है और वाइटिंग ओर उटर भी लगवग लगवग उयराना चाहिए यह लही प्याप्र डिस्करिप्सन में और पहले कमें लिंक मिल जाएगा आप जूइन कर लें तो दोस्तों बात आपको दिखेगा हॉंग कॉंग का माथूर आप ट्राई करना चाहें कर सकते हैं ये भी मिडलर खेलते हैं लेकिन मेरे जाप से पी एंजी की टीम तुरह ज्यादा प्योरेट है तो आप उनी का कीपर लेके जाएं बैटिंग सक्सम्स में चार प्लेर लिए हैं निजाकत खान म एक खान हो गए अब दोस्तों अनस खान नॉर्बन में दोनों का बैटिंग और बहुत नीचे रहेगा मतलब नमबर छट हुआ साथ मा रहेगा लेकिन बॉलिंग दोनों चार चार बड़र जरूर डालेंगे चलिए दोनों मेरे टीम में रहने वाले हैं रेरी हो एकरो बॉल पहले बैटिंग करेंगे तो जोहन केरे को तो आभी क्लिए मैंने कारिकों कर रख लिया बॉलिंग शि Chung में टीम में गजनफन रहने वाला हैं जून लास्ट Combat नंहीं दालते पाट टाम बॉलर्स हैं लेकिन बैटिंग रहेंगे इनका मने प्लेइंग लेवन देखोंगा तो फिर तीन-चार वर डाल सकते हैं तो फिर कैप्टन मेरे यही रहेंगे असा दोबालोग वाइस कैप्टन की है जो कि आपको ओपन कर तो ने द रहेंगे साथ में यह कुछ वर की एक आद दोर की बॉलिंग भी कर जाते है तो दोनों साथ में ओपन करते हैं इस वास मेरे सीवीजी है क्योंको पाउर प्ले का फायदा है लोग उठा सकते हैं हलाकि इस मैच में आपको कोई ऐसा आल लाउंडर नहीं मिलेगा जो कि आपको नमबर तीन-चार पर बैटिंग करता हो दोगे साथ में आपको तीन-चार यदि इंकी टीम पहले बैटिंग करेगी तो थड़ा बैटिंग से रन भी वरा सकते हैं और बालिंग तो भाई कमाल की करते हैं कोई संदे नहीं है मिलते हैं टेलेग्राम पे वीडियो आज करने के लिए आपका दिल से धन्यवाद और दोस्तों एक इंपोर्टेंट उपडेट ग्राल लिग में आप जो बॉलर्स ना उनको सीवीसी जरूर करिएगा धन्यवाद